नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by AKR. So friends, today would be discussing about Kamdhenu Ventures Limited के बारे में, because यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट होने वाला है स्टॉक स्प्लिट से रिलेटेड। तो फ्रेंड, इस वीडियो में चेक करेंगे किस रेशियो में स्टॉक स्प्लिट हो रहा है, रिकॉर्ड डेट क्या फिक्स किया गया है, एंड प्लस, uh, क्या इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव से शेयर में निवेश करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से क्या रहेगा हमारा स्थिति, एंड चार्ट में चेक करेंगे support and resistance, stop loss क्या रहेगा, इन सभी चीजों को चेक किया जाएगा, प्लस कंपनी का थोड़ा फंडामेंटल भी चेक करेंगे। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं about Kamdhenu Ventures Limited. Market cap देख सकते हैं, स्मॉल कैप है, 1092 करोड़ का है। स्टॉक का प्राइस 78.9 यानी काफी हाई वैल्यूएशन है, इंडस्ट्री का 32.8 है, बहुत हाई वैल्यूएशन में कंपनी ट्रेड करी है। प्योरिटी स्कोर 6 का है, 9 से जितना करीब उतना अच्छा माना जाता है, ये उतना अच्छा नहीं है। प्रॉफिटेबल स्टॉक है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, तो दो पॉजिटिव चीजें हो गई। Then, uh, debt company का 20.6 करोड़ का है, प्रमोटर का सिर्फ 50.3% यहाँ देखने को मिल रहा है। कंपनी जो रहता है फ्रेंड, ये पेंट सेक्टर को बिलोंग करती है, देख सकते हैं प्रोडक्ट पोर्टफोलियो डुअल पेंट है, डिजाइनर फिनिशेस है, एक्सटीरियर इमल्शन है, इंटीरियर इमल्शन, तो ये इन सभी चीजों से देख सकते हैं wide range of, uh, paint products से रिलेटेड इनका काम है। अब देखिए इस कंपनी को भी पॉजिटिव ट्रिगर क्या मिल सकता है, वो है आपका क्रूड ऑयल का प्राइसेस। क्रूड ऑयल का प्राइसेस में अच्छा खासा फॉल देखने को मिल रहा है, तो इस कारण से होता है इस शेयर में अभी तेजी बन सकती है। तो जब तक क्रूड ऑयल में गिरावट है यहाँ तेजी बन सकती है, plus corporate event stock split related है तो यहाँ पर भी तेजी बन सकती है। तो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से यहाँ पर हम लोग काम कर सकते हैं, and that too with strict stop loss. तो स्टॉप लॉस हमारा क्या रहेगा उसको भी हम लोग चेक करेंगे। उससे पहले कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट को चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड मार्च का ये देखिए, मार्च 2024 का है, और सेल्स को अगर कंपेयर करेंगे देख सकते हैं 85.15 है, तो अभी तक का वो हाईएस्ट देखने को मिल रहा है। कंपनी का अगर चेक करेंगे नेट प्रॉफिट तो देख सकते हैं पहले लॉस में थी, उसके बाद जो रहता है कंपनी प्रॉफिट में चले गई, 4.20 करोड़ की प्रॉफिट में है। प्रीवियस क्वार्टर चेक कीजिएगा तो बढ़कर आ रहा है, ईयरली बेसिस में चेक कीजिएगा तो कंपनी लॉस से प्रॉफिट में चले गए, यानी क्वार्टरली रिजल्ट बढ़िया है, शानदार है। हम लोग चेक करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, तो ये देख सकते हैं कंपनी का सेल्स लास्ट ईयर से कंपेयर कीजिएगा तो बढ़कर आ रहा है, एंड कंपनी लॉस से कंपनी प्रॉफिट में चले गए, तो यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट भी पॉजिटिव साइड में देखने को मिल रहा है। अब है बैलेंस शीट को चेक करेंगे तो रिजर्व जो रहता है 67 से बढ़कर के 128 हो गया है, पॉजिटिव साइड में है। अब बोरिंग 57 से घट करके 21 हो गया, तो ये दोनों चीजें पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। फिक्स एसेट ऑलमोस्ट देखिए 46 है ये, यहाँ पर 41, तो ऑलमोस्ट सेम ही, बहुत ज्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिला, तो बैलेंस शीट भी ठीक ठाक है। अब कंपनी का शेयरिंग हिस्ट्री को चेक करेंगे तो प्रमोटर का स्टेक यहाँ पर 50.33 से 50.33 यानी कांस्टेंट है, कोई भी चेंजेस नहीं है। एफआई का डेटा को चेक करेंगे तो 16.83 से घट करके 10.53 हो गया, यानी अच्छी खासी एफआई ने बिकवाली यहाँ पर की है, जबरदस्त बिकवाली है। एंड पब्लिक जो रहता है यहाँ पर 32.85 से बढ़ करके 39.16 हो गया, यानी कि पब्लिक यहाँ पर अपना स्टेक को बढ़ा रहे हैं, एफआई अपना स्टेक को यहाँ पर बेच रहे हैं, तो ये चीज यहाँ थोड़ा मुझे नेगेटिव देखने को मिल रहा है। अब मूव करते हैं friend to stock split related update जो है, जो अभी इस वीक में कंप्लीट होने वाला है। कंपनी की तरफ से अपडेट आ रहा है दैट या जो भी एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स है वो सब डिवाइड कर जाएंगे या स्प्लिट कर जाएंगे या मल्टीपल शेयर्स में कन्वर्ट कर जाएंगे। तो मान लीजिए अभी, अभी आपके पास एक शेयर है, वो मल्टीपल शेयर्स में टुकड़ों में बढ़ जाएंगी, बहुत सारे शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में दिखेगा एज पर रेशियो जो कंपनी डिसाइड करेगी, और उसी के उसी के अनुसार जो करंट मार्केट प्राइस या सीएमपी जो है वो भी सब डिवाइड कर जाएगा, वो भी छोटा हो जाएगा, उसमें भी गिरावट आपको देखने को मिलेगी एज पर द रेशियो. तो देखिए बताया जा रहा है कि सब डिवीजन स्प्लिट होगा एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स का फ्रॉम फेस वैल्यू 5, जिसका फेस वैल्यू 5 है वो चेंज कर जाएगा, देख सकते हैं फेस वैल्यू हो जाएगा एक हो जाएगा। यानी फ्रेंड एक शेयर अगर आपके पास है उसके बदले में आपके डीमैट अकाउंट में दिखेगा 5 शेयर, एक के बदले में 5 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में दिखने लगेगा और उस रेशियो में उसका सीएमपी या प्राइस भी चेंज हो जाएगा, यानी कि इन्वेस्टमेंट वैल्यू आपका सेम रहेगा आफ्टर स्प्लिट ऑल्सो। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा अगर आज इस, इस कॉर्पोरेट इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तब। एंड फ्रेंड इसके लिए दो इंपॉर्टेंट चीज है। अभी दो इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि सबसे पहला चीज कि आपको इस शेयर को डीमैट अकाउंट में 14 जून 2024 तक रखना पड़ेगा, यानी रिकॉर्ड डेट तक इस शेयर को अपने डीमैट अकाउंट में रखना पड़ेगा, सबसे पहला चीज। दूसरा है लास्ट डेट, कब तक आपको इस शेयर को बाई करना है अगर इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना है तब, तो थर्टींथ जून, 13 जून तक आपको इस शेयर को बाई कर लेना होगा। अगर आप फोर्टीन जून को बाई कीजिएगा तो आप इस कॉर्पोरेट इवेंट में आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा, आपको स्प्लिट शेयर्स नहीं मिलेंगे। सो, जिन्होंने भी 13 से पहले बाई करके रखेंगे वही उन्हें ही स्प्लिट शेयर्स मिलेगा। ये अपडेट है। अब है फ्रेंड चार्ट की ओर मूव करेंगे तो चार्ट को अगर फ्रेंड चेक करेंगे देख सकते हैं चार्ट जो रहता है वीकली चार्ट है, बताना चाहूंगा, यानी long term view, bearish chart है, बहुत ही बियरिश चार्ट है। यहाँ पर इसके लिए सपोर्ट निकल कर आ रहा है 150 के रेंज में, 150 इसके लिए सपोर्ट निकल कर आ रहा है। ऊपर में रेजिस्टेंस जो रहता है 180 के रेंज में पहला रेजिस्टेंस है, 200 के रेंज में दूसरा रेजिस्टेंस है। 200 के ऊपर जाएगा तो फिर से इसमें बुलिश रिवर्सल स्टार्ट हो जाएगा, अच्छी खासी तेजी देखने को मिलेगी। तो मैं कब इसमें एंट्री करूंगा, जब या, या फिर इन्वेस्टमेंट कब करूंगा, जब ये 200 के ऊपर जाएगा तब मैं इसमें बाई करने की सोचूंगा, अदरवाइज नहीं। ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से इसमें अभी तेजी बन सकती है। अब विथ स्टॉप लॉस 150 का स्टॉप लॉस अगर यहाँ काम किया जाए, 150 के स्टॉप लॉस से, तो यहाँ पर 200 तक का मूव आसानी से देखने को मिल सकता है। एंड प्लस फ्रेंड न्यूज का वेट करना चाहिए कि कोई बड़ा इन्वेस्टर इसमें एंट्री ले रहा है कि नहीं ले रहा है। अगर ले लेगा अच्छा खासा बाइंग यहाँ देखने को मिल जाएगा। चार्ट में क्रॉसओवर जो रहता है बाई साइड की ओर दिखाएगा तो फिर मैं इसे, मैं इसमें एंट्री करने के सोचूंगा, तब मैं इन्वेस्टमेंट करने के सोचूंगा। अदरवाइज ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से यहाँ पर मूव देखने को मिल सकता है, बिकॉज क्रूड ऑयल के प्राइसेस में गिरावट देखने को मिल रही है एंड प्लस एक बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट स्टॉक स्प्लिट, इस कारण से भी आपको यहाँ पर थोड़ी तेजी देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड ये था complete update about Kamdhenu Ventures. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.